आपको अपने घर को सजाने से लेकर आपकी सेहत से जुड़ी तमाम जानकारियां मिलेंगी दे गुड हाउस कीपिंग वीकेंड 2013 की शिरुवात हो चुकी है गुड हाउस कीपिंग मैगजीन की सपहल का मकसद है एक ही छत के नीचे हेल्थ, होम केर और ब्यूटी से जुड़ी तमाम जानकारियां एक साथ मुहया कराना मैगजीन ने लगातार नौवे साल इस इविंच का आयोजन किया है एक्ट्रिस और मिस इंडिया वर्ल्ड सराह जेन डायस ने दे गुड हाउस कीपिंग वीकेंड की शिरुवात की मैं जब से बहुत छोटी थी मेरे घर में गर में गुड हाउस कीपिंग मैगजीन मामी पापा खरीते थे और मुझे बहुत ही पसंद था क्योंकि मैं इसके पेज़ी सोड़ा पाट के वे सोड़ा कोलाज बनाती थी और भावी डॉल के घर के लिए यह प्रेज़ीन के पहले ही दिन लेटेस्ट इंफोरमेशन से सजे स्टॉल और वरक्शोप पर अच्छी खासी भीड देखने को मिली इस इवेंट में हेल्धी फूट और ब्यूटी ट्रीटमेंट के स्टॉल्स लोगों को खूब पसंद आ रहे हैं इस प्रेंट कि अच्छी पर में प्रची थाजने से स्टॉल्स बाइट रहे हैं दुनिया के तमाम देशों में मशूर इस मैगजीन के रीजर्स में जादातर महिलाएं शुमार है इस साल इविंच को भी पूरी तरह से फीमेल ओरियंटेड रखा गया है ताकि हेल्थ और होम केर के साथ महिलाएं अपने लुक्स में भी चारचान लगा सकें अपने आप को हर समय सकरफाइस ने जायते है अपने आप भी कि बनना चाहते है सुछ दूस दूस्टाप कररें कुछ सांपिल करेंगे कुछ कि निब में कैंगे लोग देख इखेहाँ आएं कच्चापिं करेंगे कुछ साथिव प्रिंगे कुछ सांपलिंग कुछ ने ब स की वरक्शाप प्रटेंड करेंगे तो एक मौतल बन जाता है चीजें देखने का और चीजें खरीदने का रविवार तक चलने वाले इस मेले में आपके घर को सजाने से लेकर आपकी सेहत बनाने अगर आप अपनी सेहत को लेकर फिक्रमंद है और अच्छी हाउसकीपिंग के तौर तरीकों से वाकिफ होना चाहते हैं तो आप रुख कर सकते हैं दगुड हाउसकीपिंग वीकेंड 2013 का और यहां आकर आप तमाम स्टॉल्स और वरक्शॉप में हिस्सा ले सकते हैं और अपन का सिलसला रगातार जा रही है आप देखते रहें दल्ली आज तक